तो चलिए फटाफट से हमने क्या क्या कर लिया था सर? सर हमने यहाँ पे ऑथराइज कैपिटल वगैरह देख लिया था और जो लास्ट क्लास हुई थी मैं एक बार फटाफट क्विकली उसको रिमाइंड करा दूँ और रिकॉर्डेड भी मैंने डाल दिया है वीडियो। सिक्योरिटी प्रीमियम यहाँ पे छोड़ा था हमने, फिर एक क्वेश्चन किया था कि सिक्योरिटी प्रीमियम को किस तरीके से किया जाए। तो क्वेश्चन में ये था कि सर सिक्योरिटी प्रीमियम ना ऑलवेज ऑलवेज अलॉटमेंट पे होता है अगर क्वेश्चन कुछ ना कहे तो। और इनकेस सिक्योरिटी प्रीमियम की एंट्री की हम बात करें सर कहाँ जाएगा, तो एंट्री बहुत आसान है सर। सिक्योरिटी प्रीमियम की जो एंट्री जाने वाली है वो जाने वाली है कहाँ पे, अलॉटमेंट की एंट्री के टाइम पे क्रेडिट हो जाएगा, दैट्स इट, और कहीं पे भी नहीं जाएगा सिक्योरिटी प्रीमियम, ठीक है। इसी के साथ साथ हमने क्या देखा था सर, कॉल्स इन arrear को भी देखा था। कॉल्स इन arrear में हमने क्या सीखा था, नई बातें। कॉल्स इन arrear की हम बात करें तो नई बातें ये थी कि अगर हमारा नेम दे रखा हो तो उस केस में आगे जो फेलियर होगा उसमें जुड़ के टोटल फेलियर होगा। नेम नहीं दे रखा है तो आगे का जो फेलियर बताएगा वो टोटल फेलियर होगा। जैसे कि हमने क्या देखा था, यहाँ पे नेम नहीं था तो यहाँ पे टोटल फेलियर कितने थे, 400, और यहाँ पे टोटल फेलियर ये हो गए। यहाँ तक आपको क्लियर होना चाहिए। जिन बच्चों ने नहीं देखा था लास्ट क्लास तो आप देख लीजिएगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। आज बहुत इंपॉर्टेंट है जिसमें arrear और एडवांस दोनों आने वाले हैं, उसके अकॉर्डिंग लेके चलेंगे। तो सर आज का टॉपिक है calls in arrear and advance, calls in arrear and advance. और आज भी मैं बताऊं ना तो कुछ बच्चे मैथ्स स्टेट्स के हो सकते हैं मे बी इसमें, तो इंटरनेट का इशू था उस टाइम पे तो वो सॉल्व हुआ, अभी अभी जस्ट इंटरनेट कनेक्ट हुआ है तो मैं आपका लाइव क्लास अभी ले रहा हूँ। सर इसके अंदर arrear और एडवांस दोनों जब एक साथ मिल जाता है ना तो थोड़ी सी समस्या आ जाती है। आज हम इससे रिलेटेड ना कुछ क्वेश्चंस भी देख लेंगे, थोड़ी सी प्रॉब्लम आ जाती है, प्रॉब्लम मतलब कंफ्यूजन हो जाता है। तो सर सवाल क्या है हमारा, arrear और एडवांस जब दोनों आ जाए तो ध्यान दीजिएगा। मैं बेसिक सिर्फ कुछ क्वेश्चंस करा रहा हूं, इसके बाद हम सीधा सीधा बुक के क्वेश्चंस पे आ जाएंगे। जैसे मान लीजिए मैंने इशूड कैपिटल है, मान लीजिए इशूड इशूड कैपिटल है सर पचास हजार शेयर, ठीक है ना। एप्लीकेशन रिसीव है सर साठ हजार share, excess application, excess application adjust, Adjust, application adjust on allotment. अब दस रुपए का कुछ डिटेल बना रहा हूं मैं, बिल्कुल सिंपल सिंपल लेके चलूंगा। देखो मैं नहीं चाहता कि जो हम सीख रहे हैं रिदम टूट जाए। और टेस्ट का भी जो नया एप्लीकेशन आ रहा है ना, तो उस टेस्ट का भी उसमें सारा प्रोविजन डाल दिया मैंने, सब चीज़ आप आपको उसमें मिलने वाला है। जो सारी दिक्कतें थी छोटी मोटी वो सब उसमें सॉल्व कर रहे हैं हम अब। सर मान लेते हैं दो रुपये, मान लेते हैं पाँच रुपये और मान लेते हैं तीन रुपये, ठीक है। यहाँ पे एक यहाँ पे राम है और राम ना फेल हो जाता है सर, कितने शेयर? 300 शेयर में। अब journal entry हमें करके दिखाना है, तो देखिएगा इसका journal entry बड़े आसानी से हो जाएगा। क्वेश्चन समझ में आ गया आप सभी को? सवाल क्लियर है आप सभी को? बताइए हाँ या ना। क्वेश्चन क्लियर है जो मैंने लिखा है? मैं एक एक स्टेप करके आज एडवांस और arrear को मैं पूरा खत्म ही करने वाला हूँ। सर आप एनी कॉल्स इन arrear नहीं कराया, कॉल्स इन arrear नहीं कराया जी, करवा दिया है। आप कंटेंट में जाके देखेंगे, मैंने कहा था अपलोड कर देंगे, आप जाके उसको कर लीजिएगा, ठीक है। बाकी मैं इस हिसाब से लेके चल रहा हूं, मैं मान रहा हूं कि लास्ट क्लास के बच्चों ने क्लास नहीं देखी होगी तो उसके अकॉर्डिंगली मैं आज कराऊंगा, जिससे आपको प्रॉब्लम ही नहीं होगी। सर यहाँ फेल हो गया, जब फेल होता है तो कॉल्स इन arrear होता है वो डेबिट हो जाता है, ठीक है। एंट्री देखिए सर, एंट्री है हमारा यहाँ पे सर, क्या एंट्री है? और एंट्री होगा पहली entry bank to share application, to share application, bank to share application, और ये है बैंक टू शेयर एप्लीकेशन में आपके कितने नंबर ऑफ शेयर्स हैं सर? नंबर ऑफ शेयर्स हैं हमारे साठ हजार और इनटू में दो, एक सौ बीस, एक लाख बीस हजार, है ना। Share application to equity share capital और टू क्या आएगा बताओ? To advance, advance on allotment. Sorry, चलिए सर अमाउंट ये आएगा हमारा बारह हजार एक बीस, ये आ जाएगा एक लाख, क्योंकि यहाँ तो हम लेंगे दस हजार गुना में बीस हजार, और यहाँ आ जाएगा हमारा दस हजार गुना में आपका कितना एडवांस, दस हजार नहीं दो हजार, सॉरी यहाँ ठीक है दस हज़ार, हाँ बिल्कुल ठीक, यहाँ पचास आएगा भाई, यहाँ दस हज़ार आएगा, दस हज़ार गुना में दो, दैट इज ट्वेंटी के। चलिए अगले पॉइंट पे आ जाते हैं। अगली एंट्री किसकी होगी sir? Share allotment, share allotment to equity share capital और टू आपका सिक्योरिटी प्रीमियम होता तो यहाँ पे क्या हो जाता, क्रेडिट हो जाता, ठीक है, सिक्योरिटी प्रीमियम होता तो यहीं पे क्रेडिट कर देते हैं। एंट्री देखते हैं क्या होगा सर। अलॉटमेंट कितने का है सर? यहाँ पाँच रुपए का, तो अब सारी एंट्री पचास हज़ार इंटू में पाँच, दैट इज आपका ट्वेंटी फाइव यानी दो लाख पचास हज़ार। सर अगले बात करते हैं हम, आगे की बात करें बैंक में पैसा। सर बैंक में ना सारे पैसे नहीं आएंगे सर, ऐसा क्यों? क्योंकि ढाई लाख में से जिन्होंने एडवांस दे रखे हैं हमें ऊपर बीस हज़ार, वो तो नहीं आएंगे ना, तो कितने पैसे आ जाएंगे हमारे बैंक में? टू थर्टी। और एडवांस कितने हो गए? एडवांस हो गए सर बीस हज़ार, और टू क्या हो जाएगा sir? Share allotment two fifty. यहाँ तक तो हम पहले भी कर चुके हैं, कोई बदलाव ही नहीं है। अगली एंट्री पे आ जाते हैं। नेक्स्ट एंट्री है sir share final call to equity share capital. Sir to equity share capital, यहां पे आएगा फिर से पचास हजार इंटू में तीन यानी सर डेढ़ लाख। अब यहाँ की पैसे की हम बात करें तो जो बैंक में पेमेंट आएगा सर वो डेढ़ लाख नहीं आएगा। सर ऐसा क्यों? कि जो फेलियर हो गए वो नहीं देंगे। सर जो फेलियर हो गए वो नहीं देंगे, वो कितने हैं? आप इसको इससे मल्टीप्लाई करेंगे यानी सर नौ सौ रुपये, तो नौ सौ बैंक में नहीं आने वाले, दैट मीन्स one forty nine, one hundred आएगा। और यहाँ लिखेंगे calls in arrear debit, calls in arrear, क्योंकि हमें लेने हैं ना उनसे, तो एसेट्स है, डेबिट नौ सौ रुपये और to share, to share final call, final call. Sir लीजिए ये एंट्री हो गया डन, लीजिए ये एंट्री हो गया डन, कोई दिक्कत इसमें? कोई दिक्कत इसमें बताइए, किसी बच्चे को कोई प्रॉब्लम? बिल्कुल बेसिक बेसिक से लेके चल रहा हूँ, जितने बच्चे लाइव में बता दीजिए फटाफट, किसी को कोई दिक्कत।
No, clear, okay sir. Sir final call में अमाउंट नहीं लिखा, अच्छा ये आ गया 150, ठीक है। अब इस सवाल में एडवांस था जी था, arrear था था। अब हम एडवांस और arrear को थोड़ा और कॉम्प्लिकेटेड यानी थोड़ा और एडवांस लेवल पे लेके चलते हैं। मान लीजिए मैंने इशू किए, इशू किए दस हज़ार एंड हेयर एप्लीकेशन रिसीव बारह हज़ार सपोज करो। एक्सेस जो भी है, excess application adjust on, sir किस पे एडजस्ट करोगे? एडजस्ट ऑन अलॉटमेंट, ठीक है। चलिए दस रुपये का शेयर है, अभी मैं सिक्योरिटी प्रीमियम को ना इनकॉर्पोरेट कर नहीं रहा, हालाँकि दस रुपये का शेयर है और यहाँ देखिए, चलिए सर दस रुपये के शेयर के बाद दो रुपये सर, पाँच रुपये और सर तीन रुपये। यहाँ पे राम जिसके पास कितने शेयर है सर? जिसके पास दो सौ शेयर है, जिसके पास, या बोल देते हैं एक शब्द को समझिएगा, यहाँ पे मैं एक्सप्लेन करूँगा। राम जिसके पास है शेयर कितने सर? हंड्रेड शेयर है, हंड्रेड मान लेते हैं, है हंड्रेड शेयर यानी सर होल्ड। तो आप एक बात नोटिस करिएगा कि इस वाले ऐसे सिचुएशन जो होते हैं ना कि आपको मैंने बता दिए कि भैया इतने शेयर हैं, कुछ ऐसे सिचुएशन होते हैं ना कि मैंने बता दिया आपके पास इतने शेयर हैं, उसे होल्ड बोल देते हैं, है ना, होल्ड बोल देते हैं। अब ध्यान दीजिएगा, कंपनी ने बोले ऑफर किए, कंपनी ने ऑफर किया कि भैया मैं 500 शेयर बेचना चाहता हूँ, दस रुपए का एक है, आपने यहाँ अप्लाई कर दिया, मान लेते हैं कि भैया मुझे 600 दे दो प्लीज़, आपने मांग कितने लिए मुझसे? तो जो आप मांगते हो ना उसको बोलते हैं अप्लाई। कंपनी ने बोला भैया हम 600 तो आपको दे ही नहीं सकते, हम सिर्फ आपको अलॉट कर सकते हैं, अलॉट कर सकते हैं। अलॉट का मतलब होता है सर देना, दे सकते हैं सिर्फ कितना, 500। तो अब मैं सिंपल सा क्वेश्चन पूछता हूं कि आपने मांगे कितने?
आपने मांगे 600, तो ये हो गया अप्लाई, और मैंने आपको कितने दिए? 500, ये हो गया अलॉट। यानी सर यहाँ दो शब्द हैं, अलॉट का मतलब आपको मिल चुका है, अलॉट का मतलब आपको मिल चुका है, अप्लाई का मतलब आपने मांगा है। तो यहाँ बेसिक सी चीज देखें, और अलॉट मैं यहाँ पे लिख दूँ अलॉट, और या फिर मैं लिख दूँ होल्डर, इसका मतलब होता है सर मिल चुका है। इसका मतलब क्या होता है? मिल चुका है आपको, इसका मतलब आपको मिल चुका है। बड़ी बेसिक सी, बड़ी सिंपल सी बातें हैं, ठीक है ना। और सर अप्लाई का मतलब क्या होता है, लिख लीजिए, बड़े काम की चीज है, बार बार पूछते हैं बच्चे। अप्लाई या फिर एप्लीकेंट मतलब होता है आपने मांगा है, आपने मांगा है, ठीक है, आपने मांगा है। इसको कहाँ ले जाएँ, नीचे ले जाते हैं। इस सवाल की journal entry स्टार्ट करते हैं। क्या ट्विस्ट है इस सवाल में, देखेंगे। पहले एंट्री बैंक अकाउंट डेबिट। मैं देखो पूरे पूरे सवाल आपको इसलिए कर रहा हूं क्योंकि मुझे सिखाना है आपको। एप्लीकेशन, शेयर एप्लीकेशन आएगा। और कुछ बच्चे चिंतित हो रहे हैं कि सर क्या होगा नहीं होगा, तो फरवरी आने दीजिए, आपकी क्लासेस देखिए बढ़ने वाली है, मतलब लेट होने वाली है ये क्लास, टाइम बढ़ने वाला है इसका। तो सर यहाँ पे जो है ना बारह हज़ार और गुणा में दो, चौबीस हज़ार, कितने आ गए? चौबीस हज़ार। इसके बाद आगे चलें, अगर आगे चलें तो share application to equity share capital to advance, advance चौबीस हज़ार और ये आएगा बीस हज़ार और ये चार हज़ार। चलिए सर और आगे चलिए, share allotment to equity share capital, share allotment to equity share capital. यहां तक सभी को समझ में आ रहा है एकदम परफेक्ट। अब मेन कैच ना यहां आने वाला है। कितने आएंगे सर? मैंने बोला भैया दस हजार शेयर हैं और गुणा में पांच है तो पचास हजार।
अब मुद्दे की बात आप देखिएगा, अब मैं एंट्री करूँगा बैंक, बैंक अकाउंट डेबिट। जब बैंक अकाउंट डेबिट मुझे मिलना कितना चाहिए? पचास हजार। तो सर जिसने एडवांस दिया था वो नहीं देगा, दैट इज फोर थाउजेंड। और सर जो फेल हो गया वो भी नहीं देगा, जो फेल हो गया वो भी नहीं देगा। तो नॉर्मली हमें जो समझ में आता है ना, सिंपल सी भाषा एक, सर फेल हुआ सौ पाँच सौ, यानी हमें कितना नहीं देगा? पाँच सौ, जबकि यहाँ पे ऐसा नहीं है। अब यहाँ पे ध्यान से सुनिएगा, जिस व्यक्ति ने दस हजार शेयर मांगे थे क्या उसे पूरे दस मिले? नहीं मिले। यानी हर शेयर होल्डर ऐसा है इस कैटेगरी के अंदर जिसने कि मांगे जितने उससे थोड़े से कम मिले। तो चलो मान लेते हैं आपने यहाँ पे दस शेयर, आपने यहाँ पे कितने मांगे होंगे? बारह। तो आपको पता है कितने मिले होंगे? दस। यही कहानी है। आपने मांगे होंगे बारह शेयर दो दो सर, मैंने बोला सर आपको तो मिल सकता है कितना? दस। और जो भी एक्स्ट्रा दो शेयर के आपने मुझे पैसे दिए हैं, मैंने बोला आपके एडजस्ट कहाँ हो जाएँगे? अलॉटमेंट पे। कहाँ एडजस्ट हो जाएँगे आपके? अलॉटमेंट पे। यानी अगर मैं बात करूँ तो आप जितने शेयर मांग रहे हो उतने तो आपको मिल ही नहीं रहा। पहली बात, आप मांग रहे हो ज्यादा और मिल कम रहा है, तो आपके पैसे मेरे पास ज्यादा आए और आपको मैंने दिए कम, और जो आपका एडवांस पैसा है उसे कहाँ एडजस्टमेंट करने की बात कर रहा हूं मैं? अलॉटमेंट पे। तो बड़ी बेसिक सी बात है, अगर मैं यहाँ पे लेके चलूँ ना, आपकी कैलकुलेशन में बिठाऊं राम की, मैंने बोला राम भैया आपकी कैलकुलेशन कर रहे हैं हम, क्या कैलकुलेशन कर रहे हैं कि आपको अलॉटेड, अलॉटेड शेयर की बात करें कितने हुए राम, राम आपको कितने अलॉटेड हुए? तो उसने कहा कि सर सौ शेयर अलॉटेड हुए। मैंने बोला ओके। मैंने कहा आपने मांगे कितने थे, अप्लाई कितने किए थे? तो बोला अप्लाई आपको रेशो आप खुद देख लो कितना होगा। तो ऐसे सिचुएशन में इसने अप्लाई कितने किए थे, यानी मैं अप्लाई जानना चाहता हूं। अप्लाई जानने के लिए रेशो निकाल लेते हैं इशू और एप्लीकेशन रिसीव के बिटवीन का। तो अगर रेशो मैं इन दोनों के बीच का निकालूं ना तो रेशो क्या बनेगा? अगर मैं इन दोनों के बीच का रेशो निकालूं, जैसे मान लो ये अप्लाई है और अलॉटेड है, यानी बड़ी बेसिक सी बात है, आपने मांगे कितने और मिले कितने? दस हजार। तो मैं कह रहा हूं सर मैं ना इसका रेशो निकालना चाह रहा हूं, मैं कह रहा हूं कि मैं इसका रेशो निकालना चाहता हूं। तो इसका रेशो अगर मैं कट पिट के निकालूं ना तो तीन जीरो से तीन जीरो कट गए, दस है और भी कट जाएगा ये है ना, तो पांच और छः, यानी मांगने का रेशो छः है और मिलने का रेशो पांच है। तो मुझे अप्लाई निकालना है तो ये मैं तो सौ तो रख ही दूँगा। अब यहाँ पे मांगने का रेशो क्या है, जो यहाँ पे मैं निकालना चाहता हूं उसको डिवाइड करेंगे, सॉरी जो निकालना चाहता हूं मैं उसको मल्टीप्लाई करूँगा, यानी मांगने का रेशो क्या है छह, और जो दे रखा है उसे डिवाइड करूँगा पांच, यानी कितने आगे 120 कितने आ गए? 120 पहले तो इस बात को समझिए। यानी अगर आपका, सर पिछले क्वेश्चन में क्यों नहीं किया ऐसा? पिछले क्वेश्चन में यहाँ पे सिचुएशन ऐसा आके गया है कि यहाँ वाला एडवांस आके टपका कहाँ पे? यहाँ का एडवांस यहाँ पे आ गया है ना? यही है ना कहानी, यहाँ का एडवांस यहाँ आया और यहीं फेल हो गया। लेकिन पिछले सवाल में यहाँ का एडवांस गया कहाँ? यहाँ, लेकिन फेल यहाँ कोई भी नहीं है। फेल कहाँ है? आगे है, जहाँ पे पैसा कोई एडवांस गया ही नहीं तो बड़े सिंपल तरीके से हो गया, इतना मैं सोच ही नहीं रहा था। समझ रहे हो कहानी? जबकि इस वाले में क्या हुआ? यहाँ का पैसा यहाँ एडवांस आया और यहीं फेल हो गया, तब भैया हमें ये कहानी कहनी पड़ रही है। तो एक बार फिर से देखो, कहता है कि अलॉटेड अलॉटेड तो सवाल में दे रखा था सौ, अगर हमें अप्लाई निकालना हो ना तो हम क्या करते हैं, रेशो निकालते हैं, जो कि है सिक्स इस टू फाइव। इसको काट दिया मैंने बारह सौ को और दस हज़ार को काटा तो छह सिक्स इस टू फाइव आया। तो हमें कैसे निकालना है? अप्लाई दे रखा है तो इनटू में अप्लाई करिए, यानी सर अप्लाई इनटू कर दिया डिवाइड, तो 120 शेयर आपने मांगे, यानी बड़ी सिंपल से वर्ड में कहूँ ना कि आपने 120 शेयर मांगे होंगे और आपको मिले कितने होंगे सर? 100 शेयर। तो अब थोड़ा और हिसाब लगा ले कि आपका टोटल पैसा कितना आया होगा, आपका टोटल अमाउंट थोड़ा और हिसाब लगा लें, आपका टोटल अमाउंट के बारे में बात कर लेते हैं। तो सर आपके टोटल अमाउंट अगर आपने 120 रुपए 120 मांगे और आप मुझे दे के जा रहे हो दो रुपए के हिसाब से, तो आपने सिंपल सी बात है कितने दिए होंगे? यहाँ से हम माइनस कर देते हैं, आपके कट कितने गए, एडजस्ट कितने हो गए, एडजस्ट कितने हो गए। तो बड़ी सीधी सी बात है सर, आपको मैंने 100 ही दिए और दो रुपए के हिसाब से आपके एडजस्ट हो गए 200। इसका मतलब सर आपका एडवांस भी था मेरे पास, आप फेलियर हो लेकिन आपके एडवांस भी कितने हैं 40। आप फेलियर हो आपके एडवांस भी कितने हैं सर 40। आपका फेलियर और एडवांस तो माइनस कर देंगे यहाँ से क्या सर, आपका arrear, arrear मतलब आपका सर आपसे मैंने मांगने गया, पहले यहाँ देखिए मैं दोबारा बोल रहा हूँ कि टोटल पैसा आपके आए 240, कैसे 240 आपने मांगे 120 थे, टोटल पैसा 240 आया जिसमें से एप्लीकेशन के पैसे काट लिए मैंने 200 के, क्योंकि मैंने आपको दिए ही 100 थे, तो 100 इंटू में दो, 200 काट लिए 40। मैंने बोला भैया कॉल कर लेते हैं, मैंने बोला भैया अलॉटमेंट के पैसे लेके आओ, तो कितने मांगे होंगे आपसे मैंने 100 गुना में अलॉटमेंट कितने का है 5, तो that is मैंने आपसे 500 मांगे होंगे, आपने बोला नहीं दूँगा, तो आप हो गए फेल। तो आप जब फेल हुए ना तो आपने पूरे 500 नहीं, सिर्फ मुझे कितने देने में फेल हुए 460। तो कहानी ये है यहाँ पे, यहाँ पे 500 रुपए नहीं लिखना होगा, यहाँ पे लिखना होगा कितने 460। ये कॉन्सेप्ट थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड है, लेकिन मैं इसके जैसा अभी तीन और एग्जांपल लूँगा, बस आप ध्यान से देखते जाइए और समझते जाइए, आपको क्लियर हो जाएगा। सर अगर अलॉटमेंट, सर अगर अलॉट निकालना हो तो अलॉट मल्टीप्लाई करें। अभी मैं बोल रहा हूँ तीन से चार, जैसे जैसे मैं करा रहा हूँ ना, बस थोड़ा पेशेंस आधे घंटे का रखिए, सब क्लियर हो जाएगा। जब मैं बोलूंगा अब इस टॉपिक में डाउट है तो पूछ लो, तब पूछ लेना आप, ठीक है। इसका मतलब सर 50 में से चार गए तो बचे 46, और 46 में से 400 माइनस कर लेंगे तो क्या आ जाएगा तिरतालीस हजार।
पाँच सौ चालीस। यहाँ आ जाएगा आपका arrear हम्म forty five five hundred forty ना। सर arrear आ जाएगा ऑन अलॉटमेंट। सर arrear कितने हैं सर? चार सौ साठ। एडवांस यही है, एडवांस ऑन अलॉटमेंट चार हजार, और ये आ जाएगा to share, to share allotment that is आपका पचास हजार। बीइंग पे कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा बच्चे, इसके लेके कोई भी चिंतित ना हो और ना परेशान हो। अगली बात करते हैं share final call, share final call, final call account, account debit to equity share capital है ना, टू इक्विटी शेयर कैपिटल। मैं थोड़ा डिटेल में लेके ही चल रहा हूँ, आप करा रहे हैं तो क्या है ऊपर नीचे से क्या निकलना, सीधे डिटेल में करा दो भाई, खत्म करो कहानी को। तो सर यहाँ पे आ गया हमारा कितने सर, अभी भी हम कॉल पता है किससे करेंगे, पूरे दस हजार से ही। ऐसा नहीं फेलियर हो गया तो बोलेंगे अब तेरे से हम मांगेंगे नहीं, मांगेंगे तो जरूर हम तीन रुपए, यानी सर कितने मांगेंगे। लेकिन जो फेलियर होता है ना, जब तक सवाल कहे ना कि वो दे, दे रहा है पैसे, तब तक मान लो ढीठ है वो आगे तक फेल होता रहेगा, ठीक है। तो अब बैंक में जब पैसा लेने जाएँगे तो अगेन बैंक के अंदर पैसा जब लेंगे ना तो हमें मिलना कितना है, तीस हजार। अब सिंपली हम मल्टीप्लाई कर सकते हैं कि तीन सौ, सौ शेयर होल्डर, अब हम सिंपली मल्टीप्लाई कर सकते हैं क्योंकि यहाँ पे एडवांस आया है क्या इसका, नहीं आया, तो अब सिंपली मल्टीप्लाई इसको इससे कर सकते हैं, दैट इज हमारा आ जाएगा माइनस का तीन सौ रुपये। अब ये आ जाएगा हमारा account debit, account debit sir कितने आ जाएँगे, उनतीस हजार सात सौ, और यहाँ आ जाएगा calls in arrear, calls in arrear, और ये आ गया तीन सौ, और टू में आ जाएगा हमारा share final call, final call पूरे तीस हजार, टू में आ गया शेयर फाइनल कॉल पूरे तीस हजार। विजुअल है नीचे तक नहीं है तो और छोटा कर देते हैं फिर। यहां पे बताइए किसी को डाउट, चार सौ साठ समझ में नहीं आया, कैसे आया सर? चार सौ साठ पता है कैसे आया? चार सौ साठ जो एडवांस था हमारा पहले पैसे, आप ऐसे समझो, आपने मुझे दिए कितने टोटल पैसे, दो सौ चालीस, मैंने आपको सामान कितने का दिया, दो सौ का, आपके चालीस मेरे पास एक्स्ट्रा पड़े हैं। फिर मैंने बोला ला भाई अपने घर से पांच सौ रुपए लेके, आपने बोला मैं नहीं दूंगा, तो आप कितने पैसे देने में नाकामयाब हो गए, चालीस तो था ही, और आपसे कितने मांगे थे मैंने, पांच सौ टोटल मांगूंगा मैं, ऐसा नहीं कि मैं ऐसा बोलूंगा कि चा-, चालीस थे, ऐसा नहीं होगा, मैं ऐसा कभी भी नहीं कहूंगा कि चालीस मेरे पास है तो तू एक काम कर चार सौ साठ दे दे, ऐसा नहीं बोलूंगा, मैं मांगूंगा हमेशा पूरे। तो मैंने बोला जा अपने घर से पाँच सौ लेके आ, तो आपने बोला कि भैया मैं तो नहीं दूंगा, तो मैं बोलूंगा भाई देख तेरे से पाँच सौ मांगे तूने नहीं दिया, तो असलियत में तू चालीस तो मेरे पास थे ही, तू चार सौ साठ देने में फेल हो गया, तो वो फेल हो गया, इसमें से माइनस कर दिया पाँच सौ में से चालीस को, तो चार सौ साठ आ गया, ठीक है।
एक और अनदर सवाल पे चलते हैं सर, अनदर सवाल पे चलते हैं। इशू अभी देखते जाइए, बस एक और सवाल का मेरा जवाब दे दीजिएगा आप। बस इस सवाल को करने के बाद आपके सारे डाउट क्लियर। बारह हजार। और सर एक्सेस हमने एडजस्ट कर दिया है, मैं टेन रुपीज़ का थोड़ा शॉर्ट में लिखना हूँ, टेन रुपीज़ का मैंने सीक्वेंस बना देता हूँ मैं यहाँ, वही सीक्वेंस रखेंगे, पुराना ही पुराना ही सीक्वेंस रहने वाला है। सर इसका मतलब दो रुपये, यस, और सर पाँच रुपये, और सर तीन रुपये। अब मैं यहाँ पे लिखने वाला हूँ राम जिसने अप्लाई किए हैं, जिसने अप्लाई किए हैं 120 शेयर या 240 कर देते हैं, थोड़ा डिटेल में जाएँगे ना, 240 शेयर, ये हो गए सर जनाब फेल, ये हो गए फेल इस जगह पे। एक और फेल करते हैं यहाँ पे, चलो एक एक करके धीरे धीरे अगले सवाल जब करेंगे ना एग्जाम्पल, वहाँ दो फेल कर देंगे, ठीक है। तो अब आप ध्यान से देखिए, यहाँ पे एडवांस भी है। पहली एंट्री क्या करोगे सर? सर पहली एंट्री बहुत बेसिक सा है, वही करेंगे जो पहले करते हैं, bank account, bank account debit to share application. Sir कितने रुपए, मैं डायरेक्ट मल्टीप्लाई कर रहा हूं, देखो बारह इंटू में दो चौबीस हज़ार, किसी को कोई दिक्कत तो नहीं है, बारह इंटू में दो चौबीस हज़ार, ठीक है। चलिए सर इसके बाद अगली entry, share application to equity share capital और टू शेयर एडवांस या advance on allotment, advance on allotment sir, sir कितने होंगे, चौबीस हज़ार, चौबीस हज़ार के बाद माइनस कर दो सर कितने, यहाँ बीस, और एडवांस हो जाएँगे कितने सर, दो हज़ार इंटू चार हज़ार, जो पहले वाली कहानी थी रिपीटेड है। चलिए सर आगे, आगे की बात करते हैं हम। Share allotment to equity share capital, security premium अभी ले नहीं रहा, उसका कोई इतना बड़ा मुद्दा नहीं है, फटाफट से हो जाना है वो तो। तो सर यहाँ पे कितने आएँगे सर? सर दस हज़ार इंटू में पाँच, that is fifty thousand, that is fifty thousand. अब जब बैंक में पैसे लेने जाएँगे ना हम, बैंक अकाउंट जब डेबिट करने वाले हैं तो आप ध्यान दीजिए बैंक के अंदर आने चाहिए मेरे पचास हज़ार, लेकिन एक एडवांस जिसने दे रखा है वो नहीं आएगा। सर एडवांस कितना दे रखा है आप देखिए चार हज़ार, और फेलियर का भी नहीं आएगा। अब मुद्दा ये है कि फेलियर का क्या कैलकुलेशन करना है या मैं डायरेक्ट दो सौ चालीस इंटू पाँच कर दूं। तो जवाब है कि यहाँ का पैसा एडवांस कहाँ तक घूम के गया, यहाँ तक गया घूम के, और ये यहीं फेल हो गया तो सर कैलकुलेशन बनता है इसका, तो कैलकुलेशन पिछले वाले सवाल के अंदर ये कौन था सर? पिछले वाले सवाल के अंदर ये अलॉटेड या होल्डर था? इस वाले सवाल के अंदर क्या है ये? अप्लाई है। तो अब इसका कैलकुलेशन देखेंगे, बोलेंगे राम भाई साहब, राम आपने कितने अप्लाई किए? राम ने बोला सर सर मैंने अप्लाई किए कितने? 240। मैंने बोला मैं निकाल के दिखाता हूं तुमने कितने मिले होंगे, अलॉटेड, अलॉटेड कितने मिले होंगे। तो मैंने कहा भैया तेरा पहले रेशो निकालते हैं। तो अब मैंने इसका रेशो निकाला तो ये फाइव और सिक्स का आ गया रेशो, है ना। रेशो सबको क्लियर होना चाहिए, जिसको नहीं होना चाहिए वो बोल देना। तो 240 है, तो डिवाइडेड बाय हम किसका रेशो रखेंगे सर? ये अप्लाई दे रखा है तो अप्लाई का रेशो रखेंगे, मतलब जो दे रखा उसका रेशो नीचे आएगा। तो डिवाइडेड बाय 6 और इंटू में 5, जो चाहिए इंटू। तो ये आ गया सर कितना सर? 200। ये कितने आ गए? 200। यानी अब इससे टोटल पैसे बोलेंगे राम तेरे टोटल पैसे कितने हैं ये बता दे मुझे। तो राम का टोटल पैसा आया होगा, टोटल अमाउंट आया होगा सर, टोटल अमाउंट आया होगा 240 के हिसाब से दिए होंगे दो रुपये, यानी 480। मैंने बोला भैया तेरा सामान मैं दे रहा हूँ कुछ, तो एडजस्टमेंट लग गया। मैंने बोला भैया तेरे को 200 शेयर ही दूंगा दो रुपये के हिसाब से, तो तेरे कितने हो गए? 400। बोला ठीक है भाई 800 एडवांस है। जब मैं कॉल करने गया इससे, बोला भैया ला पैसा अलॉटमेंट का, ला पैसा अलॉटमेंट का, तो उसने बोला मैं नहीं दे रहा। मैंने बोला ठीक है भाई मैं एक बार बता दूं तू कितने तेरे अलॉटमेंट बनते थे, 200 गुना में 5 तेरे अलॉटमेंट बनते थे, दैट इज 1000। अब तू नहीं दे रहा तो पता है तू कितने देने में फेल हो गया, तू सिर्फ 920 रुपए देने में फेल हो गया। यानी यहाँ पे सर इसका माइनस होगा 920 रुपए। पहले तो आप इस बात को समझिए। अब जैसे ये माइनस होगा, मैं पूरा एक बार कर लूँ फिर मैं आपसे डाउट भी पूछूंगा। तो 4000 है ये सर, ये कितना है? 4000 है। तो फिर से 46 और 46 यानी 45080, ठीक है। और यहाँ arrear हो जाएगा हमारा, arrear ऑन अलॉटमेंट। कुछ बच्चे बोलते हैं सर कॉल्स इन arrear लिखेंगे चलेगा, लिख दो, अब क्या कर सकते हैं। और advance on allotment, advance on allotment sir कितने? नाइन नहीं चार हजार। और to share allotment that is कितने का होगा सर? शेयर अलॉटमेंट हो जाएगा हमारा पचास हजार का, शेयर अलॉटमेंट हो जाएगा हमारा पचास हजार का। चलिए सर अगले में आ जाते हैं, share allotment, sorry share final call, share final call to equity share capital कितने जाएंगे सर? यहां पे आ जाएगा सर दस हजार और multiply by three, that is thirty thousand, that is thirty thousand. अगले जब बैंक में पैसा रिसीव करेंगे तो फेलियर के पैसे नहीं आएंगे। यहाँ कुछ बच्चे गलती कर सकते हैं, जब बैंक में पैसे लेने जाएंगे तो फेलियर के नहीं आएंगे। आने कितने चाहिए सर?
तीस हज़ार। माइनस कर दो, जितने नहीं आएँगे तो माइनस कर दो कितने। अब आपको ऐसा नहीं करना कि यहाँ पे भी 240 और मल्टीप्लाई ये कर दो, क्योंकि ये कर ही नहीं सकते, क्योंकि आपके पास 240 तो शेयर ही नहीं थे। तो मल्टीप्लाई पता है किससे करेंगे? हमेशा अलॉटेड से करते हैं हमेशा। तो छः सौ रुपये नहीं आएँगे इसके। दैट इज़ आपके आ जाएँगे यहाँ पे अकाउंट डेबिट, और अकाउंट डेबिट कर दे तो हम आ जाएगा हमारा सत उनतीस चार सौ। और calls in arrear, calls in arrear, calls in arrear कितना आएगा सर? छः सौ रुपये। और to share allotment, share share allotment लिख रहा हूँ, बताओ। Share final call, final call पूरे तीस हजार। तो मैं बिल्कुल स्टेप बाय स्टेप लेके चल रहा हूँ, आपको ऐसे कोई दिक्कत ही नहीं आएगी। बताइए, मैंने दोनों करा दिए, बच्चे पूछ भी रहे थे सर अप्लाई दे रखा हो तो क्या होगा अलॉटेड। मैंने अप्लाई वाला भी एक सवाल करवाया, एक अलॉटेड। अब जो अगला सवाल मैं लेने वाला हूँ ना एग्जाम्पल, वो मिक्स करके लेने वाला हूँ। मैं अपने एग्जाम्पल इसलिए ले रहा हूँ कि किताब में ऐसे गिवन नहीं होता। किताब में क्या होता है, डायरेक्टली गिवन होता है, एक में सब कुछ पूछ लेते हैं वो। तो मैं धीरे धीरे बिल्कुल लेके चल रहा हूँ आपको। अगर क्वेश्चन में एडवांस बताया गया, बताया गया क्या सर? हर क्वेश्चन में एडवांस बताए, अगर बताएगा तो भाई बताएगा, नहीं बताएगा तो रिजेक्टेड हो जाएगा। पहले बताइए किसी को डाउट। सर मुझे डीप में इसका सॉल्यूशन चाहिए। मुस्कान को क्या डाउट है आप बताइए, किसी को दिक्कत है बताइए इसमें। अब इससे एडवांस थोड़ा सा और लेके चलें, बस आपने घबराना नहीं है। अब मैं दोनों मिक्स करने वाला हूं, क्या एक तो अप्लाई वाला भी मिक्स करूंगा और अलॉटेड वाला भी मिक्स करूंगा, दोनों मिक्स करेंगे, ठीक है। चलिए आ जाते हैं, आ जाते हैं। सर एप्लीकेशन रिसीव, सीधा मैं रिसीव लिख रहा हूं बारह हजार। मैं सवाल ऐसा रख रहा हूं ना कि आप कंपैरिजन कर पाएंगे, और इसको रजिस्टर में इतने सुंदर सुंदर राइटिंग में लिखिएगा आप, और कंपैरिजन करिएगा कि ऐसे ऐसे हो रहा है, ऐसे ऐसे हो रहा है, तो आप समझ जाएंगे इसके क्या क्वेश्चन कहना चाहता है, तो हमें क्या करना है। लेकिन आप अगर क्लास के बाद सिर्फ रजिस्टर बंद कर देंगे और नोटिंग नहीं करेंगे तो जब एग्जाम आने वाला होगा ना तो उस टाइम पे आपको कोई नहीं बचा सकता। फिर फिर कहानी एक ही आएगी, यार कुछ नहीं आता, फिर ये चैप्टर नहीं आता। इस बात का ध्यान रखना। Sir application receive issue, again मैं कहूंगा दस रुपए का एक है, दस रुपए का एक है, दस रुपए का एक है। और ये सिर्फ गलती पता है क्या है, आपको जो बारहवीं में फ्री फंड के नंबर बांटे जाते हैं ना, उसकी कहानी नतीजा आप सेकंड ईयर में आके भुगतते हो। आपको अगर बारहवीं में ही एकदम से टाइट कर दिया जाए कि भाई सब बच्चे पढ़ेंगे और इसका मैंडेटरी कर दे तो फिर मजा आ जाए। देखिए दो रुपये, पाँच रुपये और दो पाँच के बाद तीन रुपये, दो पाँच तीन, सर इसकी बात करें, अब फेलियर को लेके आते हैं सर। अब मेरे कितने फेलियर हैं सर? यहाँ पे फेलियर हुए, एक राम 300 शेयर अलॉटेड और एक हुए मोहन, मोहन, मोहन 600 शेयर अप्लाई। यानी सर दोनों को मैंने यहीं फेल कर दिया, दोनों को मैंने कहाँ फेल किया? यहीं फेल कर दिया। अब राम अलॉटेड है, मोहन अप्लाई है। अब ध्यान देना, तो सबसे पहली बात तो हम बेसिक बेसिक एंट्री कर लेते हैं सर। बेसिक एंट्री तो कर ही लेते हैं। क्या होगा sir? Bank account debit, bank account debit to share application, share application, bank account debit to share application. Sir कितने आएंगे bank account debit to share application? कहानी वही है ना, मैं एग्जांपल ऐसा ही ले रहा हूँ ना कि आपको मतलब कंफ्यूजन ना हो ज़्यादा, नहीं तो मैं अमाउंट अटपटा भी ले सकता हूँ। कुछ बच्चे कह रहे हैं सर टेन ईयर नहीं आएगा, अभी आएगा, अपडेशन कर रहा हूँ मैं, अभी मार्केट के अंदर आ जाएगा। अभी अपडेट होने में मान के चलो ये हफ्ता तो मैं उसमें सारा लिखूंगा ही, फिर से अरेंज करूंगा सारा आपके लिए, फिर आएगा। चलिए sir, share application, share application to equity share capital और टू आपका advance, advance on allotment. Sir कितने? चौबीस, सर बीस और चार। यानी सर पहले कहानी में तो कुछ है ही नहीं, सारा सिंपल ही चल रहा है। अगले पे आ जाइए। अब मेन युद्ध तो यहां पे है। शेयर अलॉटमेंट करा, टू इक्विटी शेयर कैपिटल करा, और सर यहां पे हमने बोला भैया दस हजार इंटू में पांच, that is आपका पचास हजार है ना, पचास हजार, दस हजार इंटू में पांच, पचास ही होते हैं। अब बैंक में जब पैसा लेने गए, ध्यान दीजिएगा, जब बैंक में पैसे लेने के लिए गए तो बैंक में हमें मिलने चाहिए थे, वैसे पचास हम सोच के बैठ रहे हैं, लेकिन जिसने एडवांस दिया वो पागल थोड़ी है, बोलेगा मैं क्यों दूं, तो मैंने बोला तेरा हटा देते हैं। अब यहां दो दो फेलियर, दो दो फेलियर, क्या इसका एडवांस यहां गया? जी गया, और यहीं फेल हुआ तो यानी अब आपको कैलकुलेशन करना पड़ेगा। सबसे पहले राम का मामला देखते हैं क्या है। मैंने बोला राम भाई तूने क्या करा है, तो राम ने बोला मुझे अलॉटेड है, मुझे अलॉटेड है। कितने अलॉटेड है राम तुम्हें? तो जवाब आया सर राम मुझे अलॉटेड कितने हैं? तीन सौ। मैंने बोला अभी अप्लाई निकालेंगे पहले तुम्हारा हम, तो राम तुम्हें अप्लाई कितने किए? तो तीन सौ। रेशो क्या आएगा सर? वही रेशो अगेन आ जाएगा छः और पाँच का, याद रखिएगा। तो सर अप्लाई निकालना है तो अप्लाई निकालने के लिए इंटू में छः डिवाइडेड बाई पाँच। सर समझ में नहीं आता ये क्या करते हैं, तो मैं यहाँ फॉर्मूला बना देता हूँ।
जब भी आपको नंबर निकालना हो ना, नंबर निकालना हो, नंबर निकालना हो तो क्या होता है सर? जो चाहिए, जो निकालना है निकालना है उसका रेशो ऊपर और जो दिया है उसका नीचे, रेशो नीचे। यानी सर अलॉटेड है तो हम अलॉटेड थोड़ी निकालेंगे। अलॉटेड अगर दे रखा हो तो क्या हम अलॉटेड निकालेंगे? नहीं, ये तो पागलपन है भाई। जो दे रखा है उसको निकाल कैसे सकते हैं? वो तो पहले से पता है। तो अलॉटेड दे रखा है तो आपको क्या निकालना पड़ेगा? अप्लाई। तो जो निकालना है वो अप्लाई है और जो दिया है नीचे तो अप्लाई का रेशो ऊपर आ जाएगा। और इस वाले सवाल में दे अलॉटेड रखा है तो इंटू किससे करेंगे हम? अप्लाई के रेशो से और डिवाइडेड बाई है। आप रट लीजिए, कुछ भी कर लीजिए, वैसे रट्टा नहीं है, ये सिंपल सा लॉजिक वाली बात है। रेशो को जब आप करते हैं ना, इस रेशो को जब मैं बोलूँगा ना फ्रिक्वेंटली आप करिए एक्स लेट करके। जैसे आपको मैं बोलूँ कि हमारा रेशो बन रहा है क्या सर? सिक्स इस टू फाइव है ना तो सिक्स बाय फाइव बन रहा है। और ये आपको मैंने दे दिया, सपोज करो कितना, तीन सौ, या मैंने दे दिया एक्स डिवाइडेड बाई तीन सौ, तो जब आप मल्टीप्लाई करेंगे तो यही हो जाएगा हमारा। नहीं नहीं, आ, मैंने मान लिया कि अप्लाई जो है, लेट एज्यूम ये क्या है हमारा अप्लाई, तो अप्लाई हमें निकालना क्या है, अप्लाई, अप्लाई को क्या मान लेते हैं हम, कुछ भी मान लेते हैं एक्स, और डिवाइड जो अलॉटेड दे रखा है उसको करेंगे जब क्रॉस मल्टीप्लाई तो वही आ जाएगा। तो मैं ये कहूँगा कि मैंने एक फार्मूला तो लिख ही दिया है, उसके अकॉर्डिंग आप चलिएगा तो कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है ना। चलिए सर, अब भाई तेरे टोटल पैसे कितने आए ये भी बता दो राम सर। राम ने बोला total amount, Ram total amount, Ram ने कहा सर टोटल अमाउंट है मेरा, आपको जो मैंने दिया मैं वो बताने जा रहा हूँ, तो इसका मतलब सर शेयर तो निकाल ले, तो कितने आ गए इसके, 360। उसने बोला भाई मेरे को 360 मैंने मांगे थे और दो रुपए के हिसाब से तो आपको कितने दिए होंगे, मैंने 720 दिए। मैंने बोला हाँ तुमने कितने दिए, 720। अब मैं तुम्हारे एडजस्टमेंट कर रहा हूँ, मैंने बोला तुम्हारे एडजस्ट हो जाएंगे। सर कहाँ एडजस्ट होंगे, एप्लीकेशन पे। कितने एडजस्ट, 300 ही तो दिए तुम्हें, 300 इंटू में दो यानी 600, यानी तुम्हारे एडवांस कितने थे 120। मैंने कहा कि भैया कॉल करूंगा अगर मैं तुमसे अलॉटमेंट पे तो पैसे दोगे, उसने कहा ना मैं तो बिल्कुल भी नहीं दूंगा पैसे। तो मैंने बोला भैया तुम्हारे बनते थे तीन हज़ार रुपये, एक सौ बीस एडवांस थे, यानी तुम देने में फेल हो गए सिर्फ अट्ठाईस सौ अस्सी रुपये। इसका मैंने कैलकुलेशन करके, और ये कैलकुलेशन लंबा आपको इसलिए करके दिखा रहा हूँ ताकि समझ में आए, बाकी आप मन में भी शॉर्ट फॉर्म में भी कर सकते हो जब जब आपको आ जाएगा। पंद्रह सौ आएगा, अच्छा तीन है ना, चलो पंद्रह सौ होगा। बच्चे कह रहे हैं कि सर पंद्रह सौ होगा, पंद्रह सौ होगा, और यहाँ क्या होगा तेरह सौ अस्सी, तेरह सौ अस्सी, कोई बात नहीं। अब ये राम का हिसाब हो गया। अब आ जाते हैं किस पे सर, मोहन। मैंने बोला मोहन तुम्हारा भी हिसाब होगा अब तो, क्योंकि तुम भी फेल हो गए।
सर मोहन का हिसाब, मोहन ने क्या करा है सर अप्लाई? मैंने बोला मोहन तुमने तो अप्लाई बता दिया मुझे, और अप्लाई कितने हैं मोहन तुम्हारे? अप्लाई तुम्हारे 600। मैंने बोला अलॉटेड हम बताएँगे तुम्हें, अलॉटेड बताएँगे 600, 600 अप्लाई है इंटू में 5 डिवाइडेड बाई 6, रेशियो यही बन रहा है, तो आ जाएगा हमारा कितना 500 करें। तो मैंने कहा भैया मोहन तुमने टोटल पैसे कितने दिए मैं बताऊं आपको? तो मोहन ने बोले भैया टोटल पैसा मैंने 600 इंटू में 2 यानी कितने दिए हैं 1200। मैंने कहा एडजस्ट भी होगा तुम्हारा, ये तुम्हें मिला है, तो बोला कितने? मैंने बोला 500 गुणा में 2 मिल गए, एडजस्ट हो गए आपके, यानी 1000, यानी आपके एडवांस कितने बच गए सर 200। मैंने बोला कॉल करता हूं मैं तुमसे किस पे, ऑन अलॉटमेंट पे, कितने मांगूँगा? मैं बोलूँगा 500 इंटू में 5, जाओ घर से लेके आओ, यानी 2500। आपने बोला नहीं दूँगा, तो मैंने बोलूँगा अब एक्चुअल आप 2300 देने में फेल हो गए। तो यहाँ पे फेलियर को अगर मैं माइनस करूँ ना तो एक राम का माइनस होगा, और राम का कितना माइनस होगा सर? राम का माइनस होगा 1380, और मोहन का कितना माइनस होगा आपका 2300। आप फटाफट से इसको माइनस प्लस करके बता दीजिए, 41,320। अब यहाँ आ जाएगा sir calls in arrear, calls लिख देता हूँ, arrear लिख देता हूँ सिंपल, arrear ऑन अलॉटमेंट, सबको जोड़ दो 1380 और 2300, और एडवांस ऑन अलॉटमेंट ये तो सर फिक्स है 4000, arrear आप बता दो 4680, और आ जाएगा टू शेयर अलॉटमेंट। कितने आ गए सर शेयर अलॉटमेंट? 50,000। कहानी यही खत्म नहीं है, हर जगह ट्विस्ट है सर शेयर कैपिटल में, और इस पूरी किताब में इतने ट्विस्ट है ना कि मजा आएगा आगे। मजा उनको भी आता है जो पढ़ते हैं, जो नहीं पढ़ते उनको भी आता है, जो नहीं पढ़ते उनको रिजल्ट में आ जाता है, जो पढ़ते हैं उसको पूरे टाइम ही आता रहता है। चलिए share final call to equity share capital, calls in arrear कितना है ये 3680। भाई गलत सलत मत बताऊं मुझे, 3000 ही तो होगा, 2000 एक 3000, ठीक है। Share final call to equity share, और देखिए आपके सीनियर इतने सारे होंगे ना जिनके लिए ना ये एक तरीके से मान के चलो एक ऐसा पॉइंट बन गया जो कॉर्पोरेट का पेपर जिनका रुक गया है वो दिन रात पूजा भी कर ले तब भी नहीं उनका पेपर पास होगा। अब वो कितना भी वो पल याद कर लेना कि काश मैं उस टाइम पढ़ लेता, काश साथ में दे देता, अब हमारे साथ में कोई नहीं है, कोई दोस्त पास हो गया कोई नहीं हुए, और वो भी ईयर आना था तो किसी और में आ जाता कॉर्पोरेट में, अब तो भाई आ गया, अब तो करना पड़ेगा तुम्हें। अब 30,000 आने थे, अब फेलियर को माइनस कर दें सर, ये वाले दोनों फेलियर यहाँ पे जाएँगे तो राम के तो कितने माइनस होंगे पता है? देखिएगा लॉजिक समझिएगा और ट्विस्ट भी समझिएगा। राम के अलॉटेड है तो डायरेक्ट मैं मल्टीप्लाई कर दूँगा, तो राम के 300 गुना में तीन सौ गुना में तीन, नौ सौ। और इसके ना डायरेक्ट मल्टीप्लाई नहीं कर सकता क्योंकि इसके पास तो 500 ही शेयर है, तो इसके हो जाएँगे 500 गुना में तीन, यानी सर देखा जाए तो 2400 टोटल माइनस। तो 2400 माइनस अगर कर दे तो कितना आ जाएगा सर, छब्बीस छः सौ। Calls in arrear, calls in arrear चौबीस सौ कितने आएँगे, सत्ताईस, सत्ताईस छः सौ, चलो सत्ताईस कर देते हैं फिर। और बैंक में फोर्टी टू आएगा यहाँ, फोर्टी टू। और टू, टू क्या आएगा, share final call, final call तीस हजार। देखिए मैं तो हर एक स्टेप बता रहा हूं, आप कंपैरिजन करने वाला इतने अच्छे से कंपेयर कर लेगा ना कि जिंदगी में भूल नहीं सकता इस बातों को, नहीं करने वाला भाई घूमता रहेगा। पहला कौन सा किया, पहला कौन सा किया आज हमने, जहां पे अलॉटेड वाला दे रखा था। फिर मैंने सिखाया अप्लाई वाले के साथ क्या ट्रीटमेंट होगा, फिर मैंने दोनों को मिक्स करके कर दिया। अब एक और एग्जांपल ले लेते हैं, एक को यहां फेल कर देते हैं, एक को यहां फेल कर देते हैं, बड़ी सीधी सी बात है, तो आपका सीक्वेंस में चलता जाएगा। तो सर एप्लीकेशन आपका इशूड या आपका एप्लीकेशन रिसीव कह लूं, अगेन मैं लूंगा दस हजार, ना ना बारह, अगेन लूंगा मैं बारह हजार, और इशू कह लो आप, इशू दस हजार और दस रुपए का एक, कहानी वही है। क्या कहानी है सर इसमें, कहानी ये है इसमें, अब तो याद भी हो गया, दो पांच और तीन, जिसको याद हो गया समझो। यहां पे फिर से हम बोलते हैं, अब राम को नहीं बुलाते, अब बुलाते हैं मिस्टर एक्स। मिस्टर एक्स कौन है? मिस्टर एक्स पांच सौ, पांच सौ शेयर, ये होल्डर है। यहां पे मिस्टर एक्स 500 शेयर होल्डर है, और इधर एक यहां भी फेल करते हैं सोनू। एक टाइम पे सोनू बहुत चर्चा में रहा था। सोनू, सोनू ने अप्लाई किए, और सोनू ने अप्लाई किए कितने शेयर, सिक्सटी शेयर, ये भी फेल हो गया। लो जी लो, ये भी फेल हो गया। ठीक है, चलिए bank account debit, bank account debit to share application. मैं थोड़ा फास्ट फास्ट जरूर लिख रहा हूं, लेकिन समझ में आना चाहिए क्योंकि मेरा एग्जाम्पल सेम ही है, तो मेरे हिसाब से दिक्कत नहीं होना चाहिए।
चलिए sir, share application to equity share capital और to advance, to advance sir चौबीस हजार, बीस हजार और चार हजार। कोई दिक्कत यहाँ तक? चलिए आगे चलते हैं। मेन कहानी अलॉटमेंट पे। Share allotment, share allotment to equity share capital. Sir share allotment to equity share capital कितने? दस हजार और गुणा में पाँच, दैट इज फिफ्टी थाउजेंड। यानी हमारे पचास हजार तो आने चाहिए, उम्मीद है ना। बट बैंक में जो पैसा है, ऐसा नहीं है कि जो सोचा वो आ गया। तो बैंक में पचास हज़ार आने चाहिए, लेकिन पचास हज़ार में सबसे पहले तो जो एडवांस दे के गए हैं वो साफ साफ मना करेंगे, भैया हम तो नहीं देंगे। तो एडवांस कौन दे के गया सर? चार हज़ार। उसके बाद फेलियर ने बोला हमसे भी नहीं हो पाएगा, यानी मिस्टर एक्स। तो मिस्टर एक्स देखो एडवांस कहाँ के लिए है? एडवांस यहाँ के लिए, फेल भी यही है, तो इसका वर्किंग नोट मैं बता दूँ एक बार। तो मैंने बोला मिस्टर एक्स इधर आओ, कितने शेयर तुमने मांगे? बोला मांगे नहीं पता, मुझे मिला, यानी मैंने कितने मुझे अलॉटेड है ये मैं बता सकता हूँ सर, मुझे अलॉटेड पाँच सौ है। मैंने बोला अभी निकालते हैं क्या अप्लाई, तो क्या करेंगे पाँच सौ गुणा में छः डिवाइडेड बाय पाँच और आ गए हमारे छः सौ। मैंने बोला टोटल पैसे कितने दिए मैं बताता हूँ, टोटल अमाउंट तुमने दिए सर कितने, छः सौ गुणा में छः सौ गुणा में दो, यानी कितने दिए सर बारह सौ, छः सौ गुणा में दो बारह सौ। मैंने बोला भाई एडजस्ट हो गए तुम्हारे, एडजस्ट हो गए कितने, छः सौ गुना में, अरे छः सौ कहाँ से आएगा, पाँच सौ आएगा है ना, पाँच सौ गुना में दो कितने एडजस्ट हो गए एक हजार, टोटल आपके दो सौ एडवांस। मैंने बोला भैया अलॉटमेंट के पैसे, मैंने कहा अलॉटमेंट के पैसे दिए क्या आपने? तो बोला अलॉटमेंट के पैसे कितने हैं, तो अलॉटमेंट के पैसे होंगे हमारे पाँच सौ गुना में पाँच, दैट इज पच्चीस सौ, और माइनस कर दें तो तेईस सौ हमारा हो जाएगा इसका फेलियर। फेल है ये, फेल फेल, ये क्या हो गया तेईस सौ से फेलियर। तो यानी सर एक तो इसके पैसे नहीं आएंगे तेईस सौ, बड़ी सीधी सी बात है ना। क्या ये भी यहीं फेल है? नहीं, ये तो आगे फेल है ना, तो आगे इसका हिसाब लगाएंगे। तो चार छियालीस में से दो गए, तो छियालीस में से दो गए तिरतालीस, और एडवांस कितना है सर, एडवांस कितना है और arrear कितना है, arrear कितना है, और to share allotment, share allotment पचास हजार।
इतने एग्जाम्पल हम इस सेम क्वेश्चन से कर लेंगे ना कि आपको याद हो जाना चाहिए कि करना क्या वाले हैं और करवाना क्या चाहते हैं। अब share final call to equity share capital, share final call to equity share capital. Sir कितने आएँगे? सर वही सेम कहानी, दस हजार गुना में तीन, यानी सर तीस हजार और तीस हजार। देखो ये जितने भी सवाल कर रहा हूँ ना, तो आने वाले जो बच्चे मेरे से नहीं पढ़ रहे वो तो बुक में पढ़ेंगे, आपको पहले ही पता चल गया, क्योंकि यही सारे एग्जाम्पल मैं डाल दूँगा नई वाली बुक में। तो इसके बाद क्या होगा हमारा, bank account debit, bank account debit तीस हजार माइनस, माइनस सर क्या, फेलियर। अब यहाँ भी फेलियर है, जी हाँ यहाँ दो दो फेलियर है। फेलियर नंबर वन, भाई तू अलॉटेड है ना तो तेरे को तो डायरेक्ट मल्टीप्लाई कर देंगे हैं, यानी तू अलॉटेड है तो तेरे लिए कोई कैलकुलेशन नहीं है, 500 गुणा में तीन तूने 1500 नहीं दिया। फेलियर नंबर टू सोनू, भाई सोनू का 60 है और फेलियर सबसे पहले क्या एडवांस यहाँ पे रुक गया या इससे आगे भी गया? तो जवाब है सर इससे आगे तो एडवांस नहीं गया। समझ रहे हो मैं क्या बोलना चाह रहा हूं? मैंने फेलियर किया, एक तो यहाँ पे यहाँ पे आके रुक गया, चलो तुम्हारा सारा कैलकुलेशन किया, एक यहाँ के बाद क्या यहाँ से यहाँ एडवांस भी गया, क्या सोनू तूने इतना एडवांस दिया कि तेरा फाइनल कॉल पे एडजस्टमेंट हो? सोनू ने बोला नहीं। तो इसका मतलब इसका कोई कैलकुलेशन बनता ही नहीं है। बस हमें क्या निकालना है सर इसका, इसका बस एक ही बात निकालना है कि सर तुम्हारे पास शेयर कितने हैं ताकि मैं फेलियर निकाल लूं, क्योंकि इसके क्या गिवन है हमें अप्लाई। अगर मैं यहां पे करता हूं साठ इंटू में तीन, एक सौ अस्सी तो गलत है क्योंकि इसको साठ तो मिले ही नहीं, तो साठ देने में थोड़ी फेल होगा, आपको जितने शेयर्स मिले हैं उतने को ही देने में फेल होगे ना। तो सोनू को बोला भाई सोनू रुक जा, और सोनू का मैंने निकाला, सोनू का निकालना पड़ेगा सर अलॉटेड, ऐसे बात नहीं बनेगी। सोनू सिक्सटी इंटू में फाइव इंटू में डिवाइडेड बाय सिक्स, यानी कितने आगे पचास, यानी सोनू तूने पता है कितने पैसे नहीं दिए, डेढ़ सौ रुपए। यानी सर यहां पे एक तो पांच सौ गुना में तीन, समझ में आता है, और पचास गुना में, पचास गुना में कितने तीन, मल्टीप्लाई थ्री, तो सर कितने हो गए सर ये अट्ठाईस हजार तीन सौ पचास। Calls in arrear, calls in arrear कितने, डेढ़ सौ और पंद्रह सौ, सोलह सौ पचास, और टू शेयर फाइनल कॉल कितने, तीस हजार, टू शेयर फाइनल कॉल तीस हजार। अब मैं बताऊं ना सबसे इंपॉर्टेंट क्लास कौन सी होती है शेयर कैपिटल में, सर यही होती है सबसे इंपॉर्टेंट, क्योंकि बच्चा शुरू से शुरू से आता है यहाँ गिर जाता है आके, फिर उठ ही नहीं पाता आगे, फोर फीचर भी आता है, फिर वहां से भी गिरता गिरता फिर खत्म हो जाता है चैप्टर। अब यहां से जो संभल गया, इस कॉन्सेप्ट को जो समझ गया अच्छे से, फिर आगे वो फिर कोई नहीं रोक सकता उसको, फिर सब कुछ समझ में आता रहेगा कि कैलकुलेशन क्या है। पहले बताइए यहां तक कोई डाउट है क्या? यहां तक कोई डाउट?
सर पहले वाला एग्जाम्पल, अभी बहुत सारे एग्जाम्पल लूँगा है ना। I can purchase only live classes, क्या कह रही है? I can purchase only live classes. नहीं मुस्कान, सिर्फ लाइव क्लास का कोई नहीं है, हम रिकॉर्डेड फ्री में देते हैं, रिकॉर्डेड आपको मिलेगा ही मिलेगा उसके साथ। रिकॉर्डेड तो रहेगा, उसमें समस्या क्या है, चलने दो, कोई दिक्कत नहीं है। एक बच्चा कह रहा है सर इट्स प्रोराटा, ये शब्द ना प्रोराटा वाला बच्चों को डरा देता है। तो वैसे अगर पूछोगे आप कि सर सच सच बता दो क्या प्रोराटा है, मैं बोलूँगा हाँ ये प्रोराटा है। लेकिन पूछोगे सर प्रोराटा मुश्किल होता है, तो आप ही देख लो कितना मुश्किल है, है नहीं। वैसे मैं प्रोराटा के नाम से कोई सवाल ही नहीं लेता ताकि आपको दिक्कत ना हो। अभी तक आपको समझ में आ रहा है तो बोलोगे कोई दिक्कत नहीं। अब मैं बोल दूं ना कि प्रोराटा है, ये प्रोराटा है, बोलोगे समझ नहीं आ रहा सर मुझे, अब अब नहीं आ रहा मुझे समझ। <laughs> ठीक है, एक और एग्जाम्पल सर, अब क्या करने वाले हो नए एग्जाम्पल में, ऐसे क्या कहानी है? अब ना मैं एग्जाम्पल थोड़ा सा बदलने वाला हूं, मैं थोड़ा एग्जाम्पल अब मैं चाहता हूं कि बदल दिया जाए। एक और एग्जाम्पल, अब मैं ना फेलियर पता है कहां करना चाहता हूं। एडवांस पहले क्या हो रहा था, अलॉटमेंट पे जा रहा था, फिर उसके बाद फाइनल कॉल तक पहुंच नहीं पाता। अब एडवांस को हम थोड़ा आगे ले जाते हैं दूर, यानी मैं सवाल बदलना चाह रहा हूं, ठीक है। तो सर इशू है दस हजार और एप्लीकेशन रिसीव है सर बारह, ये नहीं बदलेंगे, देखो कैसे बदलेगा हमारा सवाल। और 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 दो दस अगर मैं रखूं, ठीक है बदल देते हैं सवाल को, मतलब ये थोड़ी बदलेंगे, अब देखिए बस कैलकुलेशन है, थोड़ा सा बदल देते हैं। <clears throat> सर सर इसके बाद ये मान लेते हैं ये आठ रुपए, ये मान लेते हैं एक रुपया, ये मान लेते हैं एक रुपये, तो दो हज़ार इंटू आठ सोलह और सोलह हज़ार और दस यहाँ कट गए, छः जाएगा, ठीक है, बन जाएगी कहानी यहाँ तक। जो कहानी मैं बनाना चाहता हूँ इस एग्जाम्पल से बन सकता है, ठीक है ना। यहाँ पे अब फील करते हैं सर, यहाँ पे फील करते हैं, मिस्टर एक्स आ जाओ, मिस्टर एक्स होल्ड करता है, मिस्टर एक्स होल्ड करता है, तीन सौ शेयर। अरे इसके भाई एग्जाम्पल करा था ना हमने, वही वाला लेते हैं ना, पहले वाला एग्जाम्पल, सबसे पहले वाला आसान वाला, सिंपल बन गया था आपकी लाइफ का ये, है ना, ये वाला बड़ा आसान था। तीन सौ, राम को लेके आते हैं वापस से, राम की जगह पे क्या ले लिया, मिस्टर एक्स ले लिया, और ये भी तीन सौ रखा है, तीन सौ रखा है, परफेक्ट। वो भी होल्डर ही था और ये भी होल्डर ही है, ठीक है, या कुछ और था, होल्डर ही था। चलो अब आप ना एक बार पहले वाले एग्जांपल रजिस्टर में लिखेंगे ना तो प्लीज पेज पलट पलट के मैच करिएगा उसको कि क्या दिक्कत है, मतलब कि कहाँ कहाँ से क्या क्या चेंजेस हो रहे हैं। मैं आप सभी को कहना चाहूँगा। तो आ जाइए फटाफट से स्टार्ट कर देते हैं अब हम। ये थोड़ा सा चलिए, अब एक कहानी आप देखिए, एक मन की भी कैलकुलेशन होती है जो आपको सीखनी होगी। मन की कैलकुलेशन देखते हैं कि भाई टोटल पैसा आया होगा हमारे पास बहुत सारा। मन की कैलकुलेशन मैं बोर्ड पे लिख रहा हूं कि भाई पैसा आया होगा बारह हजार गुना में आठ, दैट इज एक लाख कितने होंगे, नाइन्टी सिक्स। अच्छा नाइन्टी सिक्स, बहुत सारा पैसा आया, जिसमें से भैया हिसाब किताब देखा जाए तो दस हज़ार इंटू में आठ, तो आठ करेंगे दस हज़ार इंटू में, तो सर अस्सी हज़ार तो बराबर ही हो गए। एडवांस दिमाग लगाते हैं सर तो कितने आएंगे हमारे, दो हज़ार गुना में, दो हज़ार गुना में आठ, है ना, सोलह हज़ार। अगर मैं अलॉटमेंट पे मांगता हूं तो अलॉटमेंट पे मेरे कितने शेयर है, मन में कैलकुलेशन करो, दस और गुना में एक, यानी अलॉटमेंट पे कितना मांग सकता हूं मैं, दस। लेकिन एडवांस कितना है, यानी एडवांस यहां से यहां टप्पा खा के आया और यहां भी चले गया, समझ रहे हो ना, हो रहा है ऐसा कुछ। तो ये आपके पहले कैलकुलेशन आपको जब क्वेश्चन प्रैक्टिस करोगे तभी पता चल सकता है। ऐसा नहीं है कि आपको कोई सर बता देगा कि ऐसा हो रहा है, नहीं, पहले आपको कैलकुलेशन करना पड़ेगा फिर आपको पता चलेगा। सर बड़ी बेसिक सी बात है कि इतना आपका एडवांस है। अब मेरा एक सवाल है, यहां पे मैं अगर लिखूं कि मोहन फेल हो गया, मोहन फेल हो गया दो सौ शेयर, क्या ये मोहन यहां पे फेल हो सकता है? पहला सवाल मेरा, क्योंकि यहां पे सभी ने एडवांस दे रखे हैं, यहां पे तो कोई फेलियर ही नहीं है, तो यहां पे कोई व्यक्ति फेल हो ही नहीं सकता। कई बार आपका केस स्टडी टाइप का, क्योंकि ना सेकंड ईयर का ट्रेंड बदल चुका है, बोलेगा बताइए कि कितने नंबर ऑफ शेयर फेलियर हो सकते हैं यहां पे, तो जवाब है नो, कोई भी फेलियर। अगर मैं बोलूं कैन इट पॉसिबल कि राम यहां पे अगर फेल हो जाए तो उसका कॉल्स इन arrear निकाल के बताइए, बता दिया उसने तो आंसर भी दे देंगे ये ये और जीरो, ठीक है। तो सबसे पहली बात तो यहाँ कोई फेल ही नहीं हो सकता। पहले ये बात समझ रहे हो ना, मन से समझो, ये बात समझ रहे हो कि यहाँ फेल क्यों नहीं हो सकता, क्योंकि सभी ने यहाँ पे एडवांस दे रखा है। चलिए अब कम टू द पॉइंट, यानी इसलिए मैं इस सवाल को लेके आया हूँ कि आपके मन में कहीं ये ना चले कि सर हमेशा ही क्या अलॉटमेंट पे होता है। वो सवाल की एक मजबूरी है, एग्जामिनर ने अभी तक देखा है हमने ज़्यादा क्वेश्चन यहीं का होता है। अब सर बैंक अकाउंट, अब बैंक बदल जाएगा, बैंक अकाउंट डेबिट, To share application, sir bank account debit to share application कितने लिखे? बारह हजार इंटू में eight, ninety six thousand, ninety six thousand. चलिए सर इसके बाद क्या करें? Share application to equity share capital और टू एडवांस नाइन्टी सिक्स, अस्सी हजार और सोलह हजार। अब सोलह तो नहीं जाएगा ना अलॉटमेंट पे, अब ये भी ट्रिक समझिए, क्योंकि अलॉटमेंट पे सोलह कर दिया तो गलत हो जाएगा। तो अलॉटमेंट पे एडवांस, अलॉटमेंट पे एडवांस जाएगा मैक्सिमम दस हजार और टू कॉल्स इन एडवांस जाएगा छः हजार। इसमें भी काफ़ी बच्चों को थोड़ा सा कंफ्यूजन हो सकता है, मे बी आप देख लीजिए, जिसको कंफ्यूजन है मैं बता दूंगा कैसा क्यों हो रहा है। देखिए किसी को डाउट इसमें, यहाँ पे बताइए किसी को डाउट बता दो फटाफट, किसी को डाउट है तो। जतिन, निशा, मुस्कान, सर नो, यहां तक समझ में आ रहा है आपको जितने बच्चे लाइव हैं? आपने लिखा नो सर, मैंने पूछा समझ में आ रहा है, आप बोल रहे हैं नो सर या फिर डाउट नहीं है। सर फाइनल कॉल एडवांस भी लिख सकते हैं, हाँ फाइनल कॉल एडवांस भी लिख सकते हैं। राजलक्ष्मी का क्या कहना है बता दो, एक ने आंसर दे दिया no doubt, okay sir final call भी लिख सकते हैं। देखो यहाँ क्या क्या लिख सकते हैं, मैं ऑप्शन दे देता हूँ। कॉल्स इन arrear लिख के, कॉल्स इन एडवांस लिख के सीधा सोलह हजार भी लिख सकते हो, वो भी चलेगा। अलॉटमेंट एडवांस दस और कॉल्स इन एडवांस छह सौ भी, फाइनल कॉल भी आप लिख सकते हो, आपकी इच्छा है। मैं इसलिए इसको तोड़ के लिख रहा हूं ताकि मुझे बाद में माइनस करने में थोड़ी सी आसानी हो। जब फोरफीचर पे आएंगे ना तो देखना इससे थोड़ा हेल्प मिलता है, बाकी आप डायरेक्ट भी लिख सकते हो। अब सर कुछ बच्चे बोल रहे हैं कि सर समझ में नहीं आ रहा, तो देखो सीधी सी कहानी है ना, अभी समझ में आ जाएगा। अगर मैं कहूँ भैया शेयर अलॉटमेंट के पैसे लाओ और इक्विटी शेयर के लिए हम मांग रहे हैं आपसे पैसे, तो आप कहोगे सर शेयर अलॉटमेंट के कितने देने हैं, तो मैं कहूँगा कि भैया दस हज़ार और गुना में एक ही है, आप दस हज़ार लेके आओ मैक्सिमम। अब आप खुद सोचो भैया मैं शेयर अलॉटमेंट पे सभी से दस ही मांग सकता हूं, और मेरे पास एडवांस कितने हैं? सोलह। तो मींस वेरी वेरी क्लियर कि अलॉटमेंट पे दस जाएगा, उसके बाद कुछ पैसा बचेगा और वो कहाँ चला जाएगा? फाइनल कॉल पे। कहाँ चले जाएगा? फाइनल कॉल पे। इसलिए यहाँ पे इस तरीके से हुआ। अब यहाँ बैंक में अगर मैं पैसे लेने जाऊँ, मैं सारा करके दिखाऊँगा सर, बैंक में पैसे लेने जाऊँ दस हजार रुपए, आपने बोला सर एडवांस दस का, काहे का बैंक में देंगे? तो मैंने कहा ठीक है बैंक अकाउंट जीरो तो लिख देते हैं। अब एडवांस आ जाएगा सर, एडवांस ऑन अलॉटमेंट पूरे दस हजार और टू शेयर अलॉटमेंट कितने? दस हजार। टू शेयर अलॉटमेंट कितने? दस हजार। चलिए सर आगे बढ़े, बढ़ते जाते हैं, बढ़ते जाते हैं और करते जाते हैं। सर अगले पॉइंट पे आएँगे, share final call to equity share capital, final call to equity share capital कितने मांगेंगे सर? अगेन दस हजार गुना में एक, दस हजार, ठीक है ना। अब जब बैंक में पेमेंट लेने जाएँगे तो सर एक बंदा तो फेलियर ही है दस हजार में से, और कुछ एडवांस भी है, तो एडवांस पहले हटा दूँ मैं, एडवांस कितना है? छह हजार, और फेलियर को भी माइनस करेंगे। तो सर भाई आजा भाई, कौन है भाई? मिस्टर एक्स आजा। मिस्टर एक्स ने होल्ड करे थे यानी अलॉटेड थे। सर मिस्टर एक्स के अलॉटेड कितने थे? तीन सौ। मैंने बोला अभी निकालते हैं, तूने अप्लाई कितने किए? अप्लाई तीन सौ गुना में छः डिवाइडेड बाय पाँच, तो तीन सौ साठ। तो तेरे टोटल पैसे आए होंगे, टोटल आए होंगे तीन सौ साठ और गुना में आठ, है ना? बता दो जल्दी से गुना करके। कह रहे हैं सर इतना ही रहने दो, कंफ्यूज हो जाएँगे। इस टॉपिक को खत्म करते हैं ना, फिर आपकी किताब वाले भी तो क्वेश्चन करने। कुछ बच्चे सोच रहे हैं पता नहीं क्यों किताब खरीदवाए हमसे। तीन हजार चालीस। कुछ बच्चे तो इनकम टैक्स में भी बोलते होंगे बेकार में किताब खरीदवा दिया और लगता अब भी ऐसे ही जाएगा साल। माइनस एडजस्ट दो हजार है, दो हजार क्या है? अट्ठाईस सौ अस्सी, ठीक है। और यहाँ पे आ जाएगा सर तीन सौ गुना में आठ, दैट इज चौबीस सौ, चार सौ अस्सी एडवांस है। मैं आ गया सर कॉल, मैंने बोला भैया अलॉटमेंट पे पैसे तेरे से मांगे गए थे, बोला हाँ मांगे गए थे ना तीन सौ, मैंने दे तो रखे हैं, बार बार क्या दूँगा, एक सौ अस्सी एडवांस है। मैंने बोला कॉल करूँगा तेरे से फाइनल कॉल पे, देगा क्या पैसे? उसने बोला फाइनल कॉल पे तो मैं दे नहीं सकता। मैंने बोला भैया तेरे तीन सौ बन रहे थे और एक सौ अस्सी एडवांस था, यानी तू एक सौ बीस देने में क्या हो गया, फेल। तो यहाँ पे माइनस कितना होगा, एक सौ बीस फेल होगा। माइनस प्लस कर लीजिए, यहाँ पे कॉल्स इन एडवांस Calls in arrear, calls in advance कितने होंगे सर? कॉल्स इन एडवांस है छः हज़ार, arrear एक सौ बीस और to share final call, final call कितना? दस हज़ार, माइनस करो चार हज़ार उनतालीस अड़तीस सौ आठ सौ अस्सी होगा। ठीक है, बीइंग भैया सबका सेम रहता है, यहाँ तक कोई दिक्कत समझ में आया? यहाँ तक कोई दिक्कत? सब कुछ एकदम बढ़िया चल रहा है, कोई दिक्कत? बता भी दिया था बच्चों ने। 300x क्यों किया सर? आपने 300 को 3 से गुना क्यों किया? भैया फाइनल कॉल जो है, क्योंकि इसके पास 300 शेयर है तो 300 को इससे भी गुना किया मैंने, और फिर एक बार 300 को इससे भी गुना किया, तो अलॉटमेंट का अलॉटमेंट के हिसाब से देख लिया और फाइनल कॉल का फाइनल कॉल के हिसाब से देख लिया। ये वाला जो है ना कॉल जो मैंने किया है, मैं मार्क कर देता हूँ, ये वाला जो किया है ना ये अलॉटमेंट के हिसाब से लिख देते हैं, अलॉट लिखा है भाई, लिखा है, और ये वाला जो दूसरा है ना ये फाइनल कॉल के हिसाब से, इसलिए दो बार 300 300 हो गया। बताइए कोई डाउट? यहां तक कोई डाउट? एक और सवाल देखें, यहां तक सब कुछ समझ में आ रहा है। 180 कैसे आया अलॉटमेंट में? भाई 180 ऐसे आया अलॉटमेंट में, 480 आपके एडवांस थे जिसमें से 300 रुपए अलॉटमेंट के कट गए, तो आपके एडवांस फिर से और बच गए, और बच गए आपके 180 एडवांस। ठीक है, अब सपोज करिए इसी एग्जांपल के अंदर मैं ट्विस्ट देता हूं, अगर मान लो मैं इसके पैसे रिजेक्ट कर देता, कई बार ऐसा होता है कि adjust on allotment in excess amount will be refunded, यानी सर समझ में नहीं आया, एप्लीकेशन रिसीव बारह हजार और इशू सर दस हजार, थोड़ा रफली लिखूंगा, आठ एक एक, ठीक है। मैंने कहा excess amount will be adjusted on allotment and excess over allotment will be refunded.
will be refunded. ये एक लाइन लिख दिया। इसका कहने का मतलब है भैया जो एडवांस है उसको आगे ले जाओ, यानी यहाँ ले जाओ, इसके बाद आगे बढ़ने की जरूरत नहीं है, यहीं पैसे उसके वापस कर दो। समझ रहे हो बात? यहीं पे पैसे इसके वापस कर दो। सर यहाँ पे फिर से अगर मैं राम को फेल कर दूं ना, जिसके पास 300 शेयर है, कहानी बदल जाएगी सर, बिल्कुल बदल जाएगी कहानी। देखिए bank account to share application, bank account to share application, sir कितने? वही 96,000। Share application to equity share capital to, इसके बाद क्या आएगा? बैंक से पहले लिख देते हैं वापस, टू एडवांस ऑन अलॉटमेंट। ये कम से कम 3 घंटे की क्लास होना तो फिर मजा आ जाए। शेयर एप्लीकेशन, शेयर एप्लीकेशन में कितना आएगा? 96, क्योंकि आधी बातें ना मेरे मन में ही रह जाता है और फिर वो फिर पेपर में आ जाता है। तो फिर इसके बाद 96, 96 के बाद ये आ जाएगा हमारा 10,000, 80,000। बैंक में कितने वापस, पहले एडवांस तो देख ले, एडवांस कितना होगा? 10,000, जो वापस पैसा बचा वो 6,000। सर इसकी वर्किंग नोट अगर आप पूछेंगे तो मैं बोल दूंगा, बता दूंगा आपको कि भैया आपने 12,000 मांगे, 12,000 इंटू आठ छियानवे हज़ार दिए, और आपके एडजस्ट हुए एप्लीकेशन पे सिर्फ 10,000 इंटू में आठ, that is आपका 80,000, आपके एडवांस 16,000 बच रहे थे। अगर मैं आप सभी से कॉल कर लूँ अलॉटमेंट के पैसे, जा घर से पैसे लेके आ, तो वो सिर्फ 10 के हिसाब से होता है, दैट इज 10,000। फिर भी आपके 6,000 रुपये एडवांस बच गए और लॉ और क्वेश्चन ने बोल दिया इसको क्या करो, रिफंड कर दो, तो मैंने इसको क्या कर दिया, यहाँ बैंक से रिफंड कर दिया। समझ में आई बात आपको? अब अगली entry, share allotment to equity share capital, ठीक है ना, और यहाँ पे आ जाएगा सर 10,000। और अगली एंट्री बैंक को एडवांस, बैंक के बाद एडवांस टू शेयर अलॉटमेंट, सर यहाँ ज़ीरो, यहाँ 10,000 और यहाँ 10,000। सर अगली एंट्री, इंटरेस्टिंग एंट्री, क्या होगा बस समझ में, कुछ जिन जो बच्चे समझ रहे होंगे उनको तो पता लग गया होगा।
करेंगे share final call, final to equity share capital, again कितना आना है सर? दस हजार। लेकिन जब बैंक में पैसे लेने जाएंगे तो बैंक में कॉल्स इन arrear होगा दस हजार। अब देखो यहाँ का पैसा ना यहाँ एडवांस गया ही नहीं, क्योंकि बीच में ब्रेक लगा दिया। तो भैया आप सीधा क्या करो, माइनस इसको तीन सौ, ये अलॉटेड है ना, मैं लिख देता हूँ सर, आपने बताया तो है नहीं, मैं अलॉटेड लिख रहा हूँ यहाँ, तीन सौ गुना में एक कर दो सीधा, यानी सर तीन सौ गुना में एक कितने, तीन सौ, तो ये आ जाएगा ninety seven hundred. Calls in arrear कितने, तीन सौ to advance to share final call, share final call कितने, दस हजार। देखिए पिछले सवाल और इस सवाल में कोई चेंजेस नहीं है, सिर्फ एक लाइन डालने की वजह से हमारे फाइनल कॉल का अमाउंट देखिए बदल गया है यहाँ पे, ये रहा आपके सामने। किसी को कोई दिक्कत? बच्चे कह रहे हैं सर जो मन में क्वेश्चन है अगली क्लास में करा देना हो। बताइए कोई डाउट नहीं? तो हमने क्या करा, कितने केसेस कर लिए अगर हम ध्यान से देखें, मैंने बिल्कुल बेसिक से लिया है, तो कोई बच्चा ऐसा ना समझे कि सर ट्वेल्थ में हमने नहीं करा था तो हमें समझ में नहीं आएगा, मैंने उसको कंसीडर करके किया है। तो देखिए पहले एक एग्जाम्पल ये किया हमने, मैं क्लास भी लिख देता हूँ क्योंकि जो एडिट करते हैं ना पीडीएफ को बोलते हैं सर पता नहीं चलता कौन सी क्लास है। तो आज क्लास नंबर कौन सा है सर, ये क्लास नंबर फोर है, जीरो चार, तो वो अब कर लेंगे आराम से। एक ये हो गया, दो तीन चार पाँच छः सात, पांच सवाल एग्जाम में आते हैं लेकिन हमने सात कर लिया आज, ठीक है।